सीरियल jhanak की कहानी में jhanak ने पूरा तरीके से मन बना लिया है कि जो कुछ भी उसके साथ हुआ वो अपने बेटे या बच्चे के साथ नहीं होने देगी। बृजभूषण ने जिस तरीके का धोखा उसकी माँ को दिया, ये बात यहाँ पर jhanak को पता ही नहीं कि बृजभूषण ही उसका पिता है और इसीलिए अब वो अपने बच्चे के लिए सेम वही नहीं चाहती है। Doctor के बताने के बाद आपने देखा ही था कि आदित्य किस तरीके से केयर करते हुए दिखाई दे रहे थे, वो भी jhanak की। ऐसे में खबरों की मानी जाए तो कहा जा रहा है कि जब Anidudha इनकार कर देगा बच्चे को एक्सेप्ट करने के लिए, तब यहाँ पर आदित्य ही कहेगा कि तुम इसे बच्चे को 9 महीने तक लेकर घूमोगी और ब-, लोग बहुत इंसल्ट करेंगे। jhanak अभी भी समझ लो, या तो इस बच्चे को अडॉप्ट यानी कि अबॉर्ट करवा दो, या तो फिर यहाँ पर तुम किसी से शादी कर लो, और यहाँ पे आदित्य ही उसे शादी का भी ऑफर देगा। ऐसे में यहाँ पर इस चीज़ का भी Anidudha इल्ज़ाम लगेगा लगाएगा कि देखा, मैंने कहा था ना ये बच्चा मेरा नहीं इसी का है, तभी तो इसने इससे शादी कर ली। लेकिन 9 महीने का जो वादा किया है jhanak ने कि 9 महीने बाद वो DNA report लेकर आएंगी और सच को साबित करेंगी, और 9 महीने बाद अब जब वो अपने बच्चे को डिलीवर करेगी तब यहाँ पर आप सभी देखने वाले हैं किस तरीके से उसी समय वो Anidudha को कॉल करके बुलाएगी और Doctor खुद यहाँ पर jhanak के बिहाफ पर ये DNA report दिखाने वाले हैं। और अब इस DNA report की सच्चाई सामने आने के बाद Anidudha का दिल बुरी तरह से टूट जाएगा। उसने jhanak के साथ ये क्या कर दिया। अब वो यहाँ पर jhanak की ज़िंदगी में दोबारा से जाना चाहेगा, लेकिन क्या jhanak Anidudha के इतना सब कुछ बकवास करने के बाद उसे एक्सेप्ट करेगी, देखना।